जब इंसान ही नहीं रहेगा तो इसको गल्तियों का क्या करें कि तू थोड़ा सा सब्र कर ले इंतहान जारी है एक दिन वो भी आएगा कि वक्त कहेगा चल अब तेरी बारी है हार तो वो सबक है जो आपको बेतर होने का मोका देगी जीमन में आसानी से सफलता पाने के लिए किताबों से दोस्ती जरूरी है लक्षे ज्यादा दूर नहीं आपका लक्षे ज्यादा दूर नहीं बस अपनी रफ़तार थोड़ी तेज करनी है आज खामोशी से पढ़कर कल सफलता की कहानी लिखनी है तब तक मेहनत मत छोड़ो जब तक तै की हुई मंजल पर पहुँचना जाओ संगर्ष के मार्क पर जो वीर चलता है वही इस संसार को बदलता है जिसने अंधकार मुसिबत और खुद से जंग जीती सूरे बन कर वही निकलता है कांटों की तो फित्रत चुबना ही है गलती आपकी है तो संभल के नहीं चली आज मेहनत करेगा तो कल चैन से बैट कर खाएगा अपने ड्रीम्स पर फॉकस कर प्यार तो बाद में भी हो जाएगा संभव की सीमा जानने का केवल एक ही तरीका है असंभव से भी आगे निकल जाना वही इनसान रिकोर्ड तोड़ता है जिसकी रगों में खून नहीं चुनून तोड़ता है जिन्दगी एक हसीन खुआब है जिसमें जीने की चाहत होनी चाहिए गम खुद ही खुशी में बदल जाएंगे सिर्फ मुसकुनाने की आदत होनी चाहिए जब तक आप अपनी समस्याओं और अपनी कठिनाईयों की बज़ए दूसरों को मानते हैं तब तक आप अपनी समस्याओं और कठिनाईयों को मिटा नहीं सकते अगर जिन्दगी में सफल होना है ना तो आप अपने लक्षे से प्यार करो उसी के साथ दिन उसी के साथ रात उसी के साथ हर पल बिताओ। खुद का दूसरों से मकाबला करना छोड़ दो। सूरज हो या चांद दोनों चमकते अपने वक्त पर ही हैं। मत रखो यार किसी से नराजगी मत रखो किसी से गुसा कोई पता नहीं कौन कब तक तुम्हारा साथ देगा। कोई भी सपना अपनी उकाद के हिसाब से मत देखो उपर वाले की उकाद के हिसाब से देखो ऐसा कुछ नहीं है जो तुम्हें नहीं मिल सकता इस पूरी दुनिया में जब आखों में अर्मान लिया मंजल को अपना मान लिया फिर मुश्किल क्या और असान क्या बस ठान लिया तो ठान लिया